अब सवाल ये उठता है कि ये कौन लोग किसके इशारे पर काम कर रहे थे, कौन थे हैंडलर और किस तरीके से वो इनके संपर्क में थे। ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आप देखिए कि अब तक हम जितने भी मामले सामने आए हैं उसमें अक्सर देखा गया है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई या, या पाकिस्तान के भीतर जो दूसरे आतंकी संगठन हैं, लश्कर तैयबा से लेकर के और हिजबुल मुजाहिदीन और इस तरह के जो कश्मीर में बहुत सारे आतंकी संगठन हैं, वो उससे जुड़े हुए लोग जो पाकिस्तान में रहते हैं वो अक्सर हैंडलर के तौर पे काम करते रहे हैं और वो, वो यहाँ पर एक टेरर मॉड्यूल या इंडिपेंडेंट स्लीपर सेल या इस तरह के बहुत सारे जो टर्म इस्तेमाल किए जाते हैं, स्लीपर सेल यानी कि जो गुपचुप तरीके से साजिश में लगे रहते हैं और अपने हैंडलर का इशारा पाते ही वो अपना अपने काम को अंजाम दे देते हैं। तो इस तरह के टेरर मॉड्यूल यहाँ काम करते रहे हैं, लेकिन उस, उनका कनेक्शन ज़्यादातर पाकिस्तान से सामने आता था। लेकिन इस बार इनके जो हैंडलर थे वो सीरिया में बैठे हुए थे और वो आईएसआईएस के लोग हैं। अब ये यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बात है कि अब तक हमने जितने संगठनों के बारे में या टेरर मॉड्यूल के बारे में जाना है, उनका ज़्यादातर रिश्ता इसी तरह के संगठनों से रहा है, जिसमें चाहे जैश मोहम्मद हो या लश्कर तैयबा हो, हिजबुल हिजबुल मुजाहिदीन हो या ये इस तरह के जो है तहरीक तालिबान और इस तरह के जो दूसरे जिहादी संगठन हैं उनके साथ रिश्ता बताया जाता था। लेकिन ये आईएसआईएस के साथ रिश्ता यानी कि बगदादी का संगठन जो कि बहुत ही एक खूंखार आतंकी संगठन है, उसके साथ रिश्ता सामने आना एक बहुत चौंकाने वाली बात है और एक तरीके से अलर्ट करने वाली बात है। एक ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये तीसरा मौका है जब इस देश में आईएस से जुड़े हुए लोगों का या उससे जुड़े हुए टेरर मॉड्यूल सामने आया है। इसके पहले जो जो मॉड्यूल सामने आए हैं या जो लोग सामने आए हैं उनको वो या तो जम्मू कश्मीर से जुड़ के थे या फिर एक केरल से जुड़े हुए लोग थे। लेकिन उत्तर भारत में जम्मू कश्मीर से अलग यानी कि uttar pradesh में delhi और यूपी और इस तरह के इलाकों में इस तरह का टेरर मॉड्यूल जिसका रिश्ता आईएस से है, ये होना, ये सामने आना एक तरीके से खतरनाक बात हो सकती है। और एक इंडिपेंडेंट टेरर मॉड्यूल का होना, ऑपरेट करना अपने आप में, ये भी कम चौंकाने वाली बात नहीं है।